हेलो बच्चा पार्टी, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड केम छो। Welcome to the class of SSP. Yes, आज कोई टॉपिक मैं नहीं ले रहा, लेकिन ये एक ऐसा विषय है, एक ऐसा टॉपिक है, आज का क्लास एक इंपॉर्टेंट सेशन है जहां पर बहुत ज़्यादा आपको हेल्प मिलने वाली है। वेल, पिछले कई दिनों से दो तरह के बच्चे लगातार कमेंट कर रहे हैं, लगातार मेरे पास मेल भी आ रहा है और मैसेज भी आ रहा है, जिसमें कुछ बच्चे कहते हैं कि सर हमने शुरू से लेकर अभी तक ना कुछ पढ़ा ही नहीं है, मतलब समझ लीजिए कि हमारी physics एकदम ज़ीरो पर है। और उसमें से कुछ बच्चे ऐसे हैं जो बस एकदम तैयार कर चुके हैं पूरी तरह से, उनका सिलेबस अच्छे से ख़त्म हो चुका है, वो मेरे पुराने वीडियो लेक्चर्स भी देख रहे हैं क्योंकि दो दो बार चैनल पर अपलोड हो रहा है, इनफैक्ट तीन बार हो चुका है, ये तीसरी बार चल रहा है स्पेशली 2021 वाले बच्चा के लिए। तो दो कैटेगरी पे आज मैं बात करूंगा, एक वो जो कुछ नहीं किए थे, अगर आज से भी स्टार्ट करें तो मैं अगले चार महीने का प्लान बता रहा हूँ, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी। फेब से शायद आपकी एग्जाम हो जाए, भगवान करे, पैंडमिक सिचुएशन का कहर तो है ही, लेकिन हम मान करके चलते हैं कि अगले चार महीने के अंदर हम physics को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। विश्वास मानिए मेरा बच्चा लोग, अगर आज से आप स्टार्ट करते हो, कुछ भी नहीं पढ़ा है ना, तो भी आप उन लेवल के बच्चों तक आ सकते हो जो भौकाल मचाने वाले हैं। भौकाल इन द सेंस अपने एग्जाम के अंदर बहुत अच्छा मार्क्स लेकर के आ सकते हैं। तो वो कैटेगरी पे भी मैं बात करता हूँ जो बहुत अच्छे से कर रहे हैं, उनको थोड़ी सी गाइडेंस की ज़रूरत है। जो बच्चे सुन रहे हैं प्लीज़ ध्यान से सुनना, जो बच्चे वीडियो को यहाँ पर कहीं पर भी स्किप मत करना बच्चा। New on this channel then please be a part of SSP family, and for that आपको नीचे जो सुंदर सी रेड वाली बटन है उसे दबा करके चैनल का एक मेंबर बन जाना है। अभी सिर्फ व्यूअर हो आप तो मेंबर बन जाइए, एंड साथ ही साथ don't forget to press the bell icon to be updated by the latest video lecture and study motivation from this channel. हम दोनों कैटेगरी पर आज बात करेंगे, उन बच्चों का जो बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे हैं अब, और वो क्या लाएं जिससे और निखर जाए उनकी जो पढ़ाई है, जो उनका स्ट्रक्चर चल रहा है अब तक, उसमें और क्या चेंजेस ला सकते हैं जिससे वो और अच्छे से शेप में आ जाए। और वो बच्चे जो बिल्कुल भी तैयार नहीं किए थे, थोड़ा बहुत उनको था चल रहा था, क्योंकि अभी तो स्कूल के सेशन भी इतने अच्छे से नहीं हो पा रहे हैं, सब जगह पर ऑनलाइन क्लासेस हो रही है, ऐसे में यूट्यूब का ही सहारा है, तो बहुत सारे प्लेटफॉर्म से आप पढ़ रहे हैं, यहाँ से भी पढ़ रहे हैं, जहाँ से भी ज्ञान मिले वहाँ से पढ़िए। शुरुआत करते हैं बच्चा लोग। यस, बाबा ssp आज आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं अगले चार महीने का प्लान। board 2021 वाले बच्चा लोग, physics in last four month, plan for the next four month. चलिए स्टार्ट करें। सबसे पहले मैं बात करूंगा उन बच्चों का जो सिर्फ और सिर्फ पास होना चाहते हैं। सर कैसे भी करके हमें ना पास होना है। सर ऐसे तो बहुत सारे बच्चे होते हैं जो शुरुआत शुरुआत से ही एकदम लड़खड़ाए होते हो आप लोग, बट घबराओ मत यार। एक चीज़ अपने दिमाग में रखो, 70 में से 23 मार्क्स लाना is not a tough task. एक प्रॉपर गाइडेंस अगर आपको मिल जाए ना, सही डायरेक्शन मिल जाए ना, तो आप आसानी से आराम से, मैं तो 23 कहता ही नहीं है, पहले तो दिमाग में से निकाल दो 23, अच्छे मार्क्स लाने हैं।
और अगर आज से भी पढ़ने लग जाओगे ना तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको रोक नहीं सकती। ठीक है, वो बात की बात है कि आपने कुछ पढ़ा नहीं था, आपको प्रॉब्लम हो रही है physics को समझने में, तो वेल ये चैनल आपके पास में है बच्चा। इसके कॉन्सेप्ट्स आप एक बार स्टार्ट करना स्टार्ट करिए, सीखना स्टार्ट करिए, सब कुछ बहुत अमेजिंग लगने लगेगा। तो पहले तो ये माइंड से निकाल दो कि आपसे ना हो पाएगा, बिल्कुल आपसे हो पाएगा। You can and you will. दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकती अगर आपने एक बार ठान लिया कि मुझे करना है तो बस करना है। बस उसके लिए एक लक्ष्य साधना होगा, अचीव करने के लिए, उस टारगेट को, उस गोल को अचीव करने के लिए आपको चलना होगा, रुकना नहीं है। ठीक है, इसलिए आपके अंदर एक डिटर्मिनेशन लाइए, पैशन लाइए कि मुझे ये करना है तो मैं हंड्रेड परसेंट करूंगा, और उसके लिए फिर जी जान लगा दीजिए। ठीक है, तो उन बच्चों की अगर हम बात करें सिर्फ पास होना है तो देखिए 70 में से 30 मार्क्स, मैं 23 भी छोड़ देता हूँ, 30 मार्क्स आसानी से आ सकते हैं। पिछले दो साल से मैं यूट्यूब पे हूँ, 2017 से हूँ, लेकिन तब वीडियोस इतनी पॉपुलर नहीं थी, चलती नहीं थी, लेकिन आज बोर्ड के लिए बच्चे बहुत अच्छे तरीके से इस चैनल पे मैं विश्वास के साथ आपको कहता हूँ कि अगर आप बोर्ड लेवल के बच्चा लोग हो, हालांकि IIT JEE NEET के कॉन्सेप्ट के लिए मैं अलग जगह पर भी क्लासेस ले रहा हूँ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे ही, लेकिन हमारे इस चैनल पर स्पेशली आपको मैं बोर्ड के लिए बच्चा पार्टी बता रहा हूं कि आप आसानी से इनके इस चैनल के सभी वीडियो लेक्चर्स पर आसानी से भरोसा कर सकते हैं, बहुत अच्छे मार्क्स आपके आएंगे। तो 70 में से 30 मार्क्स लाने के लिए आपको किन बातों पर फोकस करना चाहिए, ध्यान दीजिए। आपका टारगेट है 30 मार्क्स, 23 भी नहीं, 30 मार्क्स, राइट। सबसे पहले तो यार गेम खेलो। अब कई लोग सोचेंगे सर कौन सा वाला गेम, पबजी खेले क्या सर? पबजी तो हम लोग रोज खेलते हैं। नहीं बच्चा नहीं, पबजी खेलने की मैं बिल्कुल बात नहीं कर रहा। आपको मैं एक ऐसे गेम खेलने की बात कर रहा हूं जिस गेम के अंदर लास्ट लास्ट में भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हो। इमेजिन करिए एक सिचुएशन जहां पे छह बॉल पे पंद्रह से सोलह रन बनाने हैं, एक अच्छा बैट्समैन अगर डिटर्मिनेशन के साथ एक अच्छी बॉल पे हिट लगा दे तो वो आसानी से छह बॉल पे जो पंद्रह से सोलह रन होंगे ना, वो बहुत ही कम टारगेट हो जाएगा। वेल, एक क्रिकेट के एग्जाम्पल से मैंने आपको समझाया, आप इसे अपने पढ़ाई में उतारिए। आखिरी कुछ महीने में अगर एक डिटर्मिनेशन के साथ आप पढ़ने लग जाए ना तो आप आराम से हिट कर सकते हैं। और ये जो बड़ा सा टारगेट है, जैसे क्रिकेट में वो छः बॉल पे पंद्रह रन का टारगेट, अब आज के हिसाब से अगर सोचा जाए ट्वेंटी ट्वेंटी का सीजन है तो मैं ये एग्जांपल दे रहा हूँ, बट अगर आप इसके सोचेंगे ना, इस बात को सोचेंगे तो इसके अंदर बहुत गहराई छुपी हुई है। छः बॉल पे पंद्रह रन टफ टास्क है। कभी-कभी क्या होता है, लोअर बैट्समैन भी आसानी से मार देता है, सही बॉल आता है मार देता है, हिट कर जाती है तो लग जाता है, तो फिर वो हो जाता है। आउट भी होते हैं, ऐसी बात नहीं है। आउट कब होंगे? जब डिटर्मिनेशन नहीं होगा, फोकस नहीं होगा। वही चीज़ आपके साथ यहाँ पर है, डिटर्मिनेशन लाइए, फोकस हो जाइए, टारगेट बनाइए। यही चीज़ है गेम खेलना है आपको। पेपर ले लो बच्चा लोग और उस पर लिखो कि कौन कौन से चैप्टर मुझे करने हैं।
कौन कौन से चैप्टर करके हम आसानी से 30 मार्क्स ला सकते हैं, मैं आपको अभी वो भी एक्सप्लेन करता हूं कि कौन कौन से चैप्टर आपको करने हैं 30 मार्क्स के लिए। But you have to ready for the game, not PUBG. But आपका ये प्लान होना चाहिए, स्ट्रेटजी होनी चाहिए। इस स्ट्रेटजी के गेम को आपको समझना होगा कि मुझे अगर 30 मार्क्स लाने हैं, मैंने कुछ नहीं पढ़ा था, तो मुझे किस चैप्टर को पढ़ने की जरूरत है, कितना पढ़ने की जरूरत है। सबसे ज्यादा ये भी जरूरी है कि क्या मैं नहीं पढ़ूं सबसे पहले, और क्या मैं पढ़ूं। I will tell you, don't worry. इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखना, स्किप मत करना। गेम खेलना है या आपको अपने माइंड के अंदर उतार लेना है अच्छे से। उसके बाद दूसरे नंबर पर आता है जो मैंने आपको कहा बच्चा लोग, सिलेक्टेड चैप्टर। मैं आपको बता दूं कौन-कौन से आपको चैप्टर पढ़ना है, और अगर आज से भी लग जाओगे, इस चैनल पर सारी चीजें अवेलेबल है, सारी चीजें डेप्थ वाइज भी है, रिवीजन के फॉर्म में भी है, चाणक्य नीति सीरीज के फॉर्म में। आप खाली सर्च मारिए यूट्यूब पे चाणक्य नीति बाई ssp, आपको मिल जाएगा एक साथ पूरा का पूरा physics है। मैं तो कहता हूं वही कर लो, 40 से 42 वीडियो लेक्चर्स है, पूरी की पूरी physics है, पूरा का पूरा डेरिवेशन है, पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है। और अगर आपको और थोड़ा सा डेप्थ में जाना है तो पुराने 2018 के वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है, वो देख लीजिए, या 2021 के बच्चा लोग हो तो जो जैसा चल रहा है वैसे चलाइए, आपको नए वीडियो लेक्चर्स मिलते जा रहे हैं। सिलेक्टेड चैप्टर्स के अंदर आपको क्या पढ़ना है bachha party, तो लेट मी टेल यू। ये थोड़ा सा हमारे एडिटर ने आज सीख रहे हैं शुक्ला जी, शुक्ला जी को हमने रखा है, हमारे स्टूडेंट हुआ करते थे तो एडिटिंग की है उन्होंने, थोड़ा कलर कॉम्बिनेशन में गच्चा है बट बच्चा है, सीखेगा। मुझे अच्छा लगता है कि लर्निंग की क्वालिटी उसके अंदर है, तो मैं उसे सिखा रहा हूँ कि धीरे धीरे बच्चा किस तरह का कलर आपको लेना है। तो चलिए, सबसे पहला जो चैप्टर है बच्चा लोग, वो आपको कर लेना चाहिए इलेक्ट्रिक फील्ड एंड चार्ज, मैं electric charge and electric field, आसान चैप्टर है। उसके बाद आप, आपका आता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस। मैं आपको जो भी चैप्टर बोलूंगा, अगर उन चैप्टर को आप अच्छे से कर ले गए तो आपके 30 मार्क्स पक्के हैं। उसमें भी क्या करना है वो भी मैं आपको बता दूंगा वीडियोस के अंदर, पीडीएफ भी दे दूंगा कि कौन-कौन से आपको थियरी पढ़ने चाहिए, ठीक है। उसके बाद तीसरे नंबर पर लेता हूं मैं बच्चा लोग करंट इलेक्ट्रिसिटी। आपको मैं बता दूं, एवरेज बताऊंगा, डराऊंगा नहीं बच्चा लोग। ये तीनों मिलाकर के ही, ये तीनों मिलाकर के ही कम से कम अपने आप में ही 20 मार्क्स का चैप्टर है ये। ये तीनों मिलाकर बच्चा लोग अपने आप में ही 20 मार्क्स का चैप्टर है। तो जरा सोचिए, आप इन चैप्टर्स के अंदर प्रिपरेशन अगर कर ले गए तो 20 मार्क्स तो आपके ऐसे ही पक्के हो गए, बाकी 3-4 मार्क्स आपके एमसीक्यू और यहाँ से आसानी से हो सकते हैं। लेकिन ये सोच आपके अंदर होनी चाहिए कि मैं करने वाला हूँ, मुझे आज से पढ़ना है तभी हो पाएगा। बाकी आप दुनिया भर का, अ, यूट्यूब पे वीडियो सर्च कर लीजिए, मिलता रहेगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, कुछ नहीं होगा। जब तक आप नहीं जागोगे, जब तक आप खुद से रियलाइज नहीं करोगे, तब तक कुछ नहीं होगा। मेरी बातें सिर्फ बातें बन के रह जाएंगी, कुछ भी नहीं होने वाला। You have to take the action and only you can understand yourself. मैं तो सिर्फ पाथ बता सकता हूँ, मुझे नहीं लगता मैं बहुत अच्छा मोटिवेटर हूँ।
ठीक है, मैं सिर्फ पाथ बता सकता हूँ, उस पाथ पे चलना आप ही को है, रास्ते पर चलना आप ही को है। तो ये तीन चैप्टर हो गए। इसके साथ एक छोटा सा चैप्टर मैं ऐड करना चाहूँगा जो कि है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। जानते हो मैं ये चैप्टर क्यों ऐड कर रहा हूँ? क्योंकि इसमें से तीन मार्क्स का या दो मार्क्स का एमसीक्यू फंसेगा बस, और चैप्टर भी बहुत छोटा सा है। इसके साथ एक और चीज मैं आपको बोलूंगा बच्चा पार्टी, और वो है मैग्नेटिज्म एंड मैटर। और ये कर सकते हो आप। ये जो भी चैप्टर मैं बता रहा हूं ये एक ऐसे चैप्टर हैं जिनसे आप आसानी से स्कोर कर सकते हो। इस चैप्टर से अब तो सिलेबस में भी बहुत ज़्यादा कैंसल, कैंसलेशन हो चुका है, तो जो कैंसिल हो चुके हैं उसको मत पढ़ना। पहला chapter electric field electric charge, दूसरा पोटेंशियल कैपेसिटेंस, तीसरा करंट इलेक्ट्रिसिटी, उसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कर लीजिए, उसके बाद, अ, मैग्नेटिज्म एंड मैटर कर लीजिए, दो और छोटे-छोटे चैप्टर कर लो। <laughs> कई लोग सोचेंगे कि मास्टर छोटे-छोटे करके सब बता रहे हैं, नहीं, मैं आपको वो चैप्टर बता रहा हूँ जिसको आप आसानी से पढ़ सकते हो और वो इस चैनल पर अवेलेबल है। अगर आप उसे सीखोगे मेरे वीडियो लेक्चर्स के थ्रू तो आसानी से होगा। जरूरी नहीं कि मेरे से ही सीखना, मैं प्रेशर कर रहा हूँ आपको, आपको जहाँ से अच्छा लगे बच्चा वहाँ से करना, बट इनको जरूर कर लेना, ठीक है। ज्ञान जहाँ से मिले वहाँ से लीजिए, बस आपका अच्छा होना चाहिए, ये मेरी चाहत है। अच्छा है, इसके साथ बच्चा एक और चैप्टर ऐड कर लो, एटम, कसम उड़ान झल्ले की, ठीक है, कसम उड़ान झल्ले की। अगर तुम इतने चैप्टर कर गए ना तो तुम्हारे प्लस थर्टी मार्क्स कहीं नहीं गए, आराम से आप थर्टी मार्क्स ला सकते हो, बात मानिए मेरा। और ये चैप्टर के पीछे आज से पढ़ जाइए, अवेलेबल है सारे के सारे कंटेंट, वीडियो लेक्चर्स देखना स्टार्ट कर दो, ठीक है। अब पढ़ना कैसे है वो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा। कई लोग सिर्फ पढ़ते हैं, लेकिन मेरी थॉट थोड़ी अलग है। जब आप physics के थियरी को पढ़ो ना, तो पढ़ने के बाद में साथ-साथ में लिखो भी। आपने जो पढ़ा, जो समझा, उसे ऑन पेपर लिखिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आप लिखेंगे उतनी ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस होगी, और जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस होगी आप उतना ही उस चीज़ से कनेक्ट हो जाएंगे। So it's very important while you are reading, please take a note, take a paper, take a notebook and write down. Copy लीजिए और लिखिए, बंद करिए कि जैसे अगर आपने इसका डेरिवेशन किया कि, अ, पॉइंट चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, E is equal to K Q by R square, तो मुझे आना चाहिए, है ना। ये कॉन्फिडेंस आपके अंदर होना चाहिए कि नहीं यार मैं अब ये करने वाला हूँ, मेरे को लिखना है ये, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रीड एंड राइट, पढ़ो और फिर उसे लिखो। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होगा। खास करके जो बच्चे शुरू से लेके अब तक कुछ नहीं किए हैं उनकी ना physics में न्यूमेरिकल थोड़ी सी वीक पड़ जाती है, कमज़ोर हो जाते हैं, डर लगता है। तो आप अगर पास होना चाहते हो सिर्फ, तो ये ट्वेंटी परसेंट ही न्यूमेरिकल करो। ये ट्वेंटी परसेंट के न्यूमेरिकल्स कौन से न्यूमेरिकल्स, मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि जब आप ये चैप्टर पढ़ रहे हो तो इस चैप्टर से रिलेटेड एग्जाम्पल और एक्सरसाइज, उसके अलावा कुछ भी नहीं, ध्यान से सुन लीजिए।
इन्हीं चैप्टर्स के एक्सरसाइज और एग्जाम्पल, इसके अलावा कुछ नहीं। और एक्सरसाइज में भी no need to solve additional exercise, क्योंकि कभी भी सीबीएसई उससे सवाल नहीं पूछती है, वो एंट्रेंस एग्जाम के लिए है। बहुत सारे बच्चे पूछते हैं मुझसे, सर एडिशनल क्यों नहीं, एडिशनल क्यों नहीं। मेरी भी बैच चल रही है dabang batch, उसमें बहुत सारे बच्चे पूछते हैं, मैं नहीं कराता, मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन कराता हूँ उसके जगह पर बोर्ड से रिलेटेड जो कि आते हैं। एडिशनल से बनेगा ही नहीं, क्वेश्चन कभी नहीं बनता है, तो उसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं। हाँ, आपके पास टाइम है, एक्स्ट्रा करना है तो कर सकते हो, बट पहले ये तो कर लो। इसके जगह पर आप ये इतना सब कुछ करने के बाद physics के और भी चैप्टर तो पढ़े हैं, उसे कर डालो। तो आपको 20% ही करना है, दैट मीन्स व्हाट कि ये चैप्टर से रिलेटेड हो गए। अच्छा बच्चा, 80% आपका टारगेट होना चाहिए थियरी। देखिए, अगर आप पास होना चाहते हो physics में, और वो भी आसानी से पास होना चाहते हो, तो थियरी आपको पढ़ना पड़ेगा, थियरी आपको अच्छे से समझना पड़ेगा। थियरी दैट मीन्स डेरिवेशन आपको करने पड़ेंगे। ये सारा का सारा चीज़ मैं आपको बोलूँगा चाणक्य नीति के माध्यम से आप कर लीजिए। यूट्यूब पे सर्च मारिए, सारे वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है। या फिर आप 2021 का ये जो सीरीज़ चल रहा है, जो मैंने अभी, अ, 2021 हर, हर जगह पर मैं वीडियोस डाल रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर, ssp पर, तो आप उन वीडियोस के साथ साथ बने रहिए। जो भी कॉन्सेप्ट आता है उन सभी कॉन्सेप्ट को समझो, जहाँ दिक्कत आती है आप उस वीडियोस को वापस देखो, 100% सॉल्यूशन मिलेगा bachha party, 100% मिलेगा। बाकी कुछ होता है तो मैं तो हूँ ही यार, कमेंट कर दो या तो मुझे इंस्टाग्राम पे मेल कर दो, ठीक है, मैं हमेशा आप लोगों के साथ खड़ा हूँ। तो ये रही बात 30 मार्क्स लाने के लिए कि सर बस पास हो जाए, बस उसके लिए क्या करना चाहिए। चलिए अब मैं बात करता हूँ उन बच्चों का जो एग्ज़ाम में आग, पेपर में आग लगाना है यार, ओ हो हो हो, <laughs> ये उन बच्चों की अब बात हो जाए जो पेपर में क्या करना चाहते हैं, आग लगाना चाहते हैं। बच्चों की जो पेपर में आग लगाना चाहते हैं यार, आग लगाना चाहते हैं, और उनका जो की पॉइंट है वो है कि हमें 70 मार्क्स लाना है। मान के ही चलो, देखिए 30 मार्क्स तो आपके प्रैक्टिकल के होंगे, और मैं आपको जैसे जैसे समय बीतेगा तो जैसे जैसे एग्ज़ाम नज़दीक आ रही है, आप उठा करके देखिए इतिहास रहा है कि बाबा ssp हमेशा बोर्ड्स के बच्चों के लिए खड़े रहते हैं, लास्ट तक खड़े रहते हैं। बहुत लोग फालतू की चीज़ें भी बोलते हैं, लेकिन बाबा ssp कभी भी अपने बच्चों का साथ नहीं छोड़ता, खास करके उन बच्चों का जो सोचते हैं कि मैं कमज़ोर हूँ, जो सोचते हैं कि मैं नहीं कर सकता, उनके लिए मैं हमेशा रहता हूँ, हमेशा। विश्वास मानिए मेरा, लास्ट ईयर भी मैं खड़ा था, उससे पहले भी खड़ा था और इस बार भी खड़ा रहूँगा। बहुत अच्छे तरीके से आपको सपोर्ट करूँगा। जैसा बोलूँ वैसा करते चले जाओगे तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो आपको रोक सके। अच्छे मार्क्स नहीं, बहुत बेहतरीन मार्क्स आने से। तो 70 मार्क्स लाने वाले बच्चे, 30 मार्क्स का तो प्रैक्टिकल होता है, अब इस बार का सीन में भी थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, एक्सटर्नल कौन होंगे, कहाँ से आएंगे, तो हमें इस पर भी टारगेट करना है कि कैसे थर्टी मार्क्स लाना है, वो भी मैं आपको उस अलग वीडियो से बना दूंगा, उस पर चिंता ना करें। अभी सेवेंटी मार्क्स पर फोकस करते हैं। देखो बच्चा, पिछले साल का इतिहास, पिछले आठ से दस साल का इतिहास देखा जाए ना, कोई भी टॉपर का अगर आप कहानी सुनेंगे या कोई भी बहुत बेहतरीन मास्टर का, मैं नहीं कहता कि मैं बहुत बेहतरीन हूँ, लेकिन आप किसी से भी सुनेंगे जो बहुत अच्छे मार्क्स ले आए हैं सीबीएसई में, physics में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड किए हैं, जो सेवेंटी आउट ऑफ सेवेंटी थ्री में लाए हैं, उनका एक ही मत वो होता है, जब भी वो कोई इंटरव्यू वगैरह करते हैं या बताते हैं तो वो एनसीईआरटी बुक को पूरी तरह से चाट के जाते हैं, फुल, कुछ भी नहीं छोड़ते हैं, कुछ भी नहीं, पूरी की पूरी एनसीईआरटी। अब पूरी की पूरी एनसीईआरटी आपको बेनिफिट करेगी, हंड्रेड परसेंट करेगी बच्चा, सारे के सारे डेरिवेशंस। और अगर आप ढंग से सारी चीज़ें समझ रहे हैं तो इस बार तो अब तो एमसीक्यू का पैटर्न आ गया है, एमसीक्यूज भी हैं, तो अगर आप पूरा एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक अच्छे से करते हो तो आपके एमसीक्यू भी आसानी से बनेंगे, है ना। इसलिए पहला टारगेट होना चाहिए कि हमें पूरा का पूरा एनसीईआरटी बुक आता है, फुल एनसीईआरटी बुक, कुछ भी नहीं छोड़ना है। सेवेंटी मार्क्स लाना है तो फुल एनसीईआरटी आना बहुत जरूरी है बच्चा लोग। उसके बाद इसके साथ साथ हमारे टेक्स्ट बुक का न्यूमेरिकल और एक्सरसाइज का एग्जाम्पल पूरा कंप्लीट होना चाहिए। Starting from chapter one to chapter number fourteen जितने भी हैं वो सबके सब फुल ख़त्म हो जाने चाहिए, जिसमें आपका एक्सरसाइज का क्वेश्चन है और उसके साथ साथ बच्चा पार्टी एग्जाम्पल का क्वेश्चन है। ये हंड्रेड परसेंट आपको करना है, छोड़ना एक भी नहीं, एक भी नहीं छोड़ना। हाँ, अब सेवेंटी मार्क्स वाले बच्चे हो, चाहो तो एडिशनल एक्सरसाइज के क्वेश्चन कर सकते हो, बट उसकी इतनी कुछ खास आवश्यकता है नहीं, नहीं आता है। जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आएगा मैं आप लोगों को एक शीट भी प्रोवाइड करूंगा, जो मैं पिछले कई सालों से पढ़ाते हुए सोचा हूं कि ये ये क्वेश्चन अगर बच्चे करें तो सीबीएसई में फंसता है, और हर बार ऐसा हुआ है। जो मैं कहता हूं उसमें से ऊपर वाले का आशीर्वाद है, भगवान भोलेनाथ की कृपा और आप सब बच्चों का प्यार है कि जो मैं सोचता हूँ उससे रिलेटेड कुछ ना कुछ बोर्ड में आ जाता है। चाहेंगे कि इस बार भी होगा तो आपको मैं हर तरह से सपोर्ट करने के लिए तैयार हूँ, ठीक है। तो आप एक्स्ट्रा क्वेश्चन करना, एडिशनल अगर आप करना चाहते हो बच्चा सेवेंटी मार्क्स आने वाले तो कर सकते हो। उसके बाद एक्स्ट्रा क्वेश्चन के लिए पीडीएफ, अब एक्स्ट्रा क्वेश्चन के लिए पीडीएफ मैं दे सकता हूँ, ssp की नोट्स जिसके अंदर एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, या फिर आप कोई भी जनरली जो भी कोई रेफरेंस बुक यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अब इसमें लोगों की अलग-अलग होती है, आप में से बहुत सारे लोग ट्यूशन वगैरह जाते होंगे किसी टीचर्स के पास, तो वो कुछ रेफरेंस बुक करा रहे होंगे क्योंकि ऑलरेडी पाँच छः महीने बीत चुके हैं। तो मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करूँगा कि बच्चा अब ये रेफरेंस बुक लेके आओ करो, नहीं, आप अब तक जिस रेफरेंस बुक से पढ़ रहे थे, जो भी न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे थे, जिस लेवल का कर रहे थे, उसे कंटिन्यू करें। अब कुछ नया ऐड करने की जरूरत नहीं है। नया कुछ ऐड करना है तो वो ये है कि टारगेट क्या, कि जब भी आप कुछ नया टॉपिक पढ़ना बच्चा लोग, तो हमेशा प्रीवियस वाले को एक बार जरूर रिकॉल कर लेना, जो कि इस चैनल का मेन मोटो रहता है। आप लोगों ने देखा होगा कि जब भी मैं लेक्चर स्टार्ट करता हूं तो हमेशा क्या करता हूं, I always use to say let's recall the previous one because this is the best way to start something new. जब भी आप physics में कुछ नया सीखने जाते हो तो अपने आप से सवाल करो कि क्या मुझे प्रीवियस वाला टॉपिक अच्छे से याद है, और अगर है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो एक बार हमें पेज जरूर पलटाने की जरूरत है, क्योंकि छोटा मोटा काम नहीं है बच्चा, एक से लेके 14 चैप्टर तक। कई बार ऐसा होगा कि आप नए चैप्टर के नए कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं तो शायद आप पहले की भूल जाएं, वो, वो तभी हो सकता है जब आप लगातार रिवाइज नहीं कर रहे हैं। किसी भी टीचर का पढ़ाया हुआ अगर बच्चा बहुत ध्यान से सुनता है तो मैं विश्वास के साथ ये चीज़ कह सकता हूँ कि घर पे उसे रिवाइज करने में मात्र पाँच मिनट लगेगा। अरे वो एक दिन में कितना चीज़ करा सकता है, एक डेरिवेशन, दो तीन न्यूमेरिकल अच्छे से, या दो डेरिवेशन तीन चार न्यूमेरिकल। और अगर आपने क्लास में अच्छे से सुना है, चाहे वो ऑनलाइन क्लास है, अभी तो हर जगह ऑनलाइन ही क्लास हो गया, चाहे आप यूट्यूब के माध्यम से पढ़ रहे हैं या अपनी ऑफलाइन जूम की सहायता से अपने टीचर के थ्रू पढ़ रहे हैं, तो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि आप बहुत ध्यान से उसे सुने। जब आप ध्यान से सुने हैं तो घर पे आपको मात्र 10 से 15 मिनट लगेगा उसे रिवाइज करने में, उसे देखने में कि अच्छा आज सर ने ये सिखाया था तो ये मुझे याद हो चुका है, मैं एक बार लिख लेता हूँ, राइट। अब 15 से 20 मिनट आपने तो नया आज जो सीखा है वो लगा दिया, बाकी के बचे 15 से 20 मिनट में पहले के टॉपिक देखिए और 15 से 20 मिनट में पहले के टॉपिक देखिए। तो डेली का एक प्रॉपर शेड्यूल भी लेकर के आपको चलना होगा। शेड्यूल की मैं अलग से वीडियो कर दूंगा, चिंता ना करें। अभी जो टारगेट, जो सिचुएशन है कि 70 मार्क्स लाने के लिए क्या हमें करना चाहिए, हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए, वो ये है कि पूरी की पूरी NCERT with exercise question with example solution आना चाहिए। हाउ टू रीड, कैसे पढ़ना है, तो आपको लिखना भी है और लिखते समय ध्यान, ध्यान रखना है ये बात को कि जो आज आप पढ़ रहे हो उसके पहले वाला आपको याद है कि फिर नहीं है। अच्छा, most important point number 5, last 5 year, मैं तो कहता हूँ 5 ईयर नहीं बच्चा लोग, लास्ट 10 ईयर पकड़ लो ना, चलिए छोड़ देते हैं इसको। मैं तो कहता हूँ लास्ट 10 ईयर का आपको बोर्ड का एग्जाम पेपर सॉल्व करना है। ये मैंडेटरी कंडीशन है, 100% आपको करना ही है। अगर आप 70 मार्क्स को देख रहे हो, टारगेट है आपका बच्चा, तो ये आप बिल्कुल भी छोड़ना मत, स्किप मत करना। आपको प्रीवियस 10 ईयर के क्वेश्चन पेपर करने चाहिए। अगर आप इतना कर देते हो लगन के साथ, सच्ची मेहनत के साथ, आसानी से आप 70 मार्क्स ला सकते हो। दुनिया की कोई भी ताकत आपको रोक नहीं सकती। खुद भी चाहोगे ना तो भी नहीं रुक पाओगे इतना करने के बाद अच्छे से। और जो 30 मार्क्स लाने वाले बच्चा है, बिल्कुल भी डरना मत। एग्जाम के 2 दिन पहले भी मैं आपको मिलूंगा और आपको हिम्मत दूंगा और आपको बताऊंगा कि अभी भी चाहो तो कुछ कर सकते हो। लेकिन बच्चा ऐसी नौबत ना आए कि आप एग्जाम नज़दीक आ जाएं तब तक आप परेशान रहें। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, 30 मार्क्स वाले बच्चा लोग अपने आप को बिल्कुल भी ना सोचो। अगर आज से सोच लोगे ना तो आप 70 वाले बच्चे तक को टक्कर दे सकते हो। स्टार्ट कर दो, जैसा बोला वैसा। एक महीने के बाद फिर से ऐसा ही एक वीडियो मैं बनाऊंगा जिसमें मैं आज के इस वीडियो से डिस्कशन करूंगा कि बच्चा क्या आपने ये वीडियो देखा था। एक महीने के बाद नेक्स्ट तीन मंथ का क्या प्लान होना चाहिए मैं आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूंगा। उम्मीद करता हूं कि जो भी बातें मैंने आपको समझाई है आज इस चैनल पर वो आपको पूरी अच्छे तरीके से समझ में आई है, सिर्फ दिमाग में ही नहीं लेकिन आपके दिल में भी उतरी है। So thank you so much for all the love and support. मिलते हैं बच्चा हमारे सीधे नेक्स्ट वीडियो में। Till then do whatever you want to do man, but don't trouble your mom. Please start कर दीजिए, फॉलो अप करना स्टार्ट कर दीजिए, जो भी इस वीडियो के अंदर बताया है उसे स्टार्ट करें। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।